नमस्कार, बीसे नियूस की प्रदेश की खबरों में मैं दुशा आपका स्वागत करती हूँ आये नज़र डालते हैं खबरों के और उत्तर प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के अध्यक्ष अजे कुमार लल्लू के आवाहन पर कॉंग्रेस पार्टी में चन्त पदहापर में सोमवार कुप पेट्रोल वर डीजल की बरती कीमतों के खिलाफ केंडर सरकार की खिलाफ जिला मुक्याले पर शिरूवा जोरदार विरोध प्रदर्शन कॉंग्रेसियों द्वारा यह प्रदर्शन बेल गाडी तांगा द्वारा कांधी प्रतिमा से शुरू होकर कोल मार्केट सराफवा बासार पुराना बासार होती हुए सिकंदर गेट तक किया चाएगा पेट्रोल डीजल के बर्ति कीमतों के खिलाफ कॉंग्रेस कारकरताओं ने किया जिला मुक्याले पर जोरदार विरोध प्रदर्शन देश में बर्ति महेंगाई के लिए केंडर सरकार के खिलाफ कॉंग्रेसियों ने बैल गारी से किया विरोध प्रदर्शन BCN News के लिए हापुर से अनल कशप की रिपोर्ट यूपे के हमीरपूर चुले में उत्रप्रदेश सरकार निक अक्सिजन प्लांटों की निर्मान कराने के लिए परचेट पीछ दिया है चुले में सबसे पहला ऑक्सिजन प्लांट मौदा CSC में बनाया जा रहा है दो से तीन दिनों में इस प्लांट की सास्ता संबंदी जरूरतों के लिए औक्सिजन की सप्लाय शुरू करती जाएगी औक्सिजन प्लांट की ओपनिंग को लेकर सीडियो और सीडियो और सीडियो को सौप दिया गया है तो ये हमको लगता है कि तीन दिनों लगेंगे तीन दिन के बाद ही हमारा प्लांट पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगा हमारे जिले में पहला प्लांट आया BCN News के लिए हमिरपूर से रमाकांत विश्व करमा की रिपोर्ट सुल्टानपूर के अंतर गर्थ ठाना गोसई गच में दो पक्षों मिं जमिन्नी विवाद को लेकर मार पीट jaki जिसकी बाद गच में तेनाथ दर्योंगा आनन गरता विवाद को संधान में लेकर मोग्ट पर गए थी इस दोरान दरोगा आनन गौतम आवेश में आकर एक पक्ष की महिला को मारा पीटा किया जिसकी बाद गाव की जनता उग्र हो गई और दरोगा के खिलाफ ततकाल कारवाई की मांग करते हुए टैंडा बांदा हाईवे को चाम कर दिया हाला कि मौके पर फोचिस योगो से गंच ने चर्था को समझा बुझा कर शांकर रोड को खाली करा गया यहीं वगल में ग्राम दिह डग्दूपूर है मजरा भटवाग का पुरवा यहां रेनू पत्नी सर्वन और दृती पत्ष हैं पूजा पत्नी संतोर के बीच जो है हर्जन अबादी को ले करके इस पर कपजा को ले करके दिवाद था जिसमें कालर संतोस की सुचना पर वहां भटमाई तुरिश्चोंकी के अधिकारी करप्चारी और आपके यह पत्नी सर्वन के साथ जो लोग असंतुस्ट से तो हाई वे पर आ करके जो है इक अठा हो गए तो ता फिर पुलिस चौकी पर आये इस बीच में भी आ गया समझा भुजा कर वापस कर भी आ गया है इसमें आवस्यक जिभी करवाई की जाए सर कुछ महिलायो द्वारा कहा जा रहा है कि उनसे साथ मार पीट की गई है किसी पुलिस कर्मी द्वारा अगर ऐसा है तो उचिक करवाई कराई आईगी सिधान नहम लेके बता रहे है का आनाम गौतम नहम को मार गया है बीसेन नियूस के लिए सुधान पुर से प्रमोद यादो की रिपोर्ट आए नज़र दारते हैं मध्य प्रदेश की खबरों की और नियूस के बीड़े काफिल के साथ आई चीफ चनर शेकर आजाद रावन दिवास नियूस के प्रदेश की सुपसी राजनीती में मानोगरमार सी आ गई है विपक्ष अचानक हमलावर हो गय है जबकि सरकार बच्चाव के पक्ष में लगी है मामले में पीडित परिवार को नियाय दिलाने की नाम पर पूर्व मंतरे कमलनाद भी निमावर का दोरा कर चुके है अब इसी मामले को लेकर पीम आर्मी भी अचानक सक्री हो गई है पीडित परिवार से मिले पीम आर्मी चिफ चनर शेकर आजाद रावन आए उन्होंने एक तरह से शक्ति प्रदरशन क्या उसके साथ समर्थो को का बड़ा काफिला था वो मेडिया से बोले कि दलित आदिवासी अलग-अलग नहीं है मैं पहले अपने परिवार से मिलूँगा चब तक न्याय नहीं मिलेगा तब तक लड़ते रहेंगी उन्होंने घटना की सीबिया जांच की मांकी है और कहा कि यदि ऐसा नहीं हुआ तो मैं खुद साइकल यातरा छोड़ कर यहां आउंगा उन्होंने मुख्यमंतरी आवास का गिराव करने की भी चेताउनी दी देखे मैं तो आज यहां पहुँचा हूँ और इंदोर से लेके यहां तक सक्ड़ो जगा रुका हूँ एक बहुँ संक्यक भीड जो रोड़ पर जमाती उसका यही कहना था कि इस घटना की सीबिया जांच होनी चाहिए देखे लोकतंतर और न्याए प्रनाली इसी बात पर ठिकी वी है कि जो पिडिट परिवाद है यह आम जन्माने से उसका संतूष्टी करन बहुत जरूरी है इसको तो कोट भी कहता है कि पिड़िट अगर अगर संतूष्ट नहीं है तो वो न्याए नहीं हो के लोगों में से संदेश करता रहता हूं तो यह चिर्चाज यहां नहीं बची है यह पूरे देश में चली गई है और पूरे देश में इस बात को लेके आकरोश है कि एक परिवार के पाच पाच लोगों का मडर हो गया है और तालिस दिन तक बोड़ी भी परावन नहीं हुए हो ऐसे एक अजनाना अध्या में कोई कारवाई नहीं हुए यांकि सरकेल अधिकार की क्या आधि वह से धलिट जो है कि इनकी हथ्या करना जो है को इसे जोлекते हु जहां तक मैं समझता हूं हमारी मांग भी है कि मुख्य मंतरी सीवियाई जाच की घोशना करें और इसमें सीवियाई जाच वो भी सुप्रिम कोट के जजों के निर्देशन में जिससे की आम जनता जिसमें डर का भैका माल वैफ्थ हो गया है जो कहीं लोगों से मैंने भी सुन कि वो तो प्लाइन करने की बात भी कर रहे हैं तो ऐसे मैं तो अगर प्रदेश से लोग प्लाइन करेंगे तो जाएंगे कहां तो दुखद है और जो अभी मुझे बताएगा कि मेडिकल रिपोर्ट सब्सक्राइब मैं इन सब चीजों में क्योंकि रहता हूं लॉयर होने के जानता हूं कि बात्तर गंटे के बात तो जीवित व्यक्ति से जीवित जो है जो कि पीडिद है उससे पुष्टी नहीं होती बलतकार की और सब चीजों कि और पुलिस पर टिपड़ी नहीं कर सकती है तो हम तो देखते हैं 48 दिन बाद जो बोड़ी मिली है और जिस तरह से वहां बताया गया कि वहां नमक डाला गया यूरिया डाला गया और भी कोई कैमिकल साथ डाला गया जिनका इतना अच्छा प् गई तो उस परिवार के सुरक्षा के लिए और सुरक्षा के साथ इस मामले को फास्टेख कोट में चलाया जाए अपरादियों को सक्से सक्साजा हो सीबी आई जाच हो और जो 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 अधिकारी करमचार इसमें इनवोल है जिन्होंने निया को प्रभावित करने काम किया ज पिजो से कंजा कसा जा जिससे की मद्य परदेश की जंता चोन वह यह समझे कि सरकार में न्याहे हैं ओर यह नहीं होता है वह मान अगर लें गह साथ कि यह मुक्हे मंत refugee जो है यह आदी वासी और दलित-विरूधी हुआ में यह कभिया नहीं का जो ऑफ चेत्री वीड़ायक और मुक्यमंत्री के लड़के के साथ में इस इसमें आप किस नजर से देखते हैं देखे अगर 48 दिन तक अपराधी जो है खुला घूम रहा है तो अगर हमारा सिस्टम इतना खमजोर हो गया है कि उसको अपराधी के साथ गोमते होगे इसको पता नहीं है जो कि पिडित परिवाइण ने मुझे पताए कि हमने उनको शक्जाहिर किया था कि इस व्यक्ति दुआरा ये हो सकता है और फिर उस व्यक्ति के होसले तो देखिए उस पिडित बच्ची ने मुझे पताए कि वो हमसे भी कह रहा था कि तुम दोनों मेरे साथ चलो किसी तो कहीं ना कहीं सत्ता का संदक्षन आप रादियों को मैं इस बात को पूर्ण बहतर दरीक से समझता हूं कि अगा अन्याय बढ़ेगा किसी और परिवार के साथ होगा तो हम आज इसलिए लड रहें किसी और परिवार के साथ यह ना हो और ऐसी कानूर वेवस्ता क्या फाइदा जो निया नहीं दिला सकती हो यह तिनी मोटी-मोटी तन खालेने वादीकारी करमचारी किसले हैं और अगर इन पर दबाव है तो यह मामला हमको यह यह ट्रास्पर कर वालें हम तो चाहे का संद्रक्षन है वह तो वहां भी मोज में होंगे मड़ तो हमारे लोग गए हैं और मैंने कहा कि वह तिजाब और वह यूरिया और वह नमक जो है उन बच्चियों पर नहीं वह हमारे पूरे समाज के ओपर फ्यका गया है और हम इसको इस दर्द को भूलेंगे नहीं जब दिली में वहां अगर नाली का वह भी हट जाए तो भी चर्चाय होती है डिबेट होती है अगर कोई कोई स्टेट में देट तब लेकिन पांच पर लोग यहत्या हुई और मेंस्टी मीडिया चुप है वह कोई चर्चा नहीं कर रहा है क्या मानव अधिकार आयो कहा है आज स कि मिडिया जिन मीडिया मदद की जिनकी वैसे हम यहीं पहुच पर धन्यवाद करते हैं और जो मीडिया के लोग किसी कर भाह नहीं कर औरि मीडिया बिर गतना आउ को जनतां की पठ्रतर है और सरकारों से सवाख में जह लगता है किसे मख्धीес मंत्री कर दो कर गए जहां एसी सरकार होगी जो इस कराइम कराइम नहीं मान विये यह क्या मैं पूछ¹ सब्सक्राइब है कि निन्हीं इंसे निया तो मिलने आ गया तो क्या करोगे नियाइक ओन देगा सब्सक्राइब क्या नियाइब को सामने या वे अपको बताए गया बहुत को सामने या मैं बहुत सब्सक्राइब सामने नहीं कहता है अप राधी सतर खो जाएंगे लेकिन हमने हमारे लीडर्स लोग यह बठे हमने उनसे इस बाद में चर्चा किये और एक बड़ा अंदोलन जो है इस पर चलेगा किसी भी कीमत पर हम अप राधी खुले नहीं खुलने देंगे और और मैं आप कल दिल्ली से हमने तै कि हम अपनी लीडर्सिप से आथ करके जल्दी जो है मध्यप्रदिस भावन गिराव करेंगे दिल्ली में और जो बाकि यह जो भी अंदोलन होगा वह यहां की लिडर्सिप यह करेगी हम उसके साथ करे रहे हैं और यहां के कारे करता हूं और अधिकार एक जैसे लोग चीनने तो क्यों नहीं मिलके लड़ रहे हैं और यह जुन पीला कम चार्ज आप देख रहे हैं मैं तो हमेशा बहुत नेक्ता पर हुआ है तो हम इस बात को आगे बढ़ाएंगे कि अब अपनी लाइकों मिलके लड़ेंगे ऐसा ही कट्ठा हो क तो मैंने तो वहां भी बुट्टी बंद करवाईती हैं कि हमें एक हैं और हम एक जुटता से इस सिस्टम से लड़ना पड़ेगा और क्योंकि हमारा राज नहीं तो हमें सेना तो पड़े गई लेकिन अगर हमारे लोग तयार हो जाए मत्य प्रदेश के तो यहां राज भी दल सकता है धन्यवाद मीडिया के सभी साथ होगा और आशा उमेद करूगा कि इसे मामले में जैस जो जो आगे होगा आप इसको उठाते रहेंगे इससे के परिवार को न्याय मिले क्योंकि यह बहन वेटिकल किसी और की भी हो सकती है कुछ समय परेशन एक लोग अकत्रित हुए थे संग्यठन के सर महा पर मीडिया के मुर्दाबाद के नारह भी लगाया गया गया थो और मीडिया का विरोध किया गया था जिसके वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हुए थो यहां के इस्तानी कार्यकरताओं को यह जानकारी कि दिनली में रहता हुए फ्रदेश के राजपाल महामही मंगु झगन पतील ने आज सुबह 11 बचे श्री महाकाले शुरम मंदिर पहुचकर वगवार्ण महाकाल का विदिवदान से पूजा अरशन किया पूजन पंडित घंशाम शर्माद्वारा कराया किया राजपाल ने गनपती मंडप की बेरिगेटिंग की प्रथम रोज से पूजन अर्चित किया डक्टर मोहन यादो विवेक जोशी मौजुद थी पूजन उपरान महाकालेश्वर मंदिर के प्रशासत एवं एड़ नरेन्द सूर्यवंशी ने महामईम राजपाल को शाल प्रसाल एवं भगवान महाकालेश्वर की भेट कर उनका स्वागत किया बीसेन नियूज के लिए उज्जेन से महरुदिन कप्तान की रिपोर्ट आये नज़र डालते हैं बिहार की खबरों की और भागाईपर जिले के चकदीशपुर प्रखण में शुकरवार को लोकनात उच्छवित धाले एवं वोजनी ग्राम पंच्यात में कोना टीका करन अभियान चलाया क्या कोना वैक्सिनेशन को लेकर अब लोग जागरुक होने लगे है तो वैक्सिन की कमी स्वासकर्मियों के लिए मुसीबत का कारण भी बननी लगा है देसल शुकरवार को वैजानी पंचात में वैक्सिनेशन कारी की जानकारी मिलती, वैजानी टीका करन केंदर पर ग्रामेनों की भीड एकटा होने लगी वैक्सिनेशन की नाम पर लोगों ने सोशल लिस्टेंसिंग का जम कर मजाग बनाया लोग टीका लगाने तो पहुचे लेकिन अधिकांश लोग बिना मास की ही नजर आ रहे थी सामदा एक स्वास्त अधिकारी सुरेंद्र कुमार का कहना है कि पहले कुल सारे 300 डोस आया था बीर को देखते हुए फिर पचास डोस और बढ़ाएक है कुछ 400 लोगों को टीका लगाया है साथ में एनम बभीता कुमारी, चनरलेखा कुमारी, उश्या कुमारी, वेरिफायर विकास कुमार, ब्यमाई भानुरंचन, आंगनवाडी सेविका सपना कुमारी, डॉली कुमारी, प्रियंका भारती, वर्षा कुमारी, पूनम देवी, विनिता कुमारी, रश्मीरानी आश यहां तो है है इस उसे 양 You वेजानी के लोगों स Canvas वेजानी के लोगों बहुतिते हैं जे रहते हैं और टाइम पे वेक्सिन ले भी ले लिए और मेक्जिमन बेजाने के लोगों ने वेक्सिन ले भी लिया है आप अपना परीचे बताते हैं मेरा नाम सुरेंदर कुमार समदाइक साल पे लिखारी मैं यहाँ पे जनुरी से पोश्टेड हूँ और मुझे जो टार्गेट दिया रहता है वो उसका मरचीद कर लेते हैं BCN News के लिए भागलपर से अमरचीद सिहां की रिपोर्ट BCN News की प्रदेशी खबरों में फिलाल अतना ही SNN ने और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहेए BCN News नमस्कार